Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the Old Mughal Provinces. ठीक है, Old Mughal Provinces में हम स्पेसिफिकली Hyderabad के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब ये क्या है हेडिंग जरा समझो, ठीक है, रिलेट करना टॉपिक को। मैंने आपको क्या बताया पिछले वीडियोस में कि जो नई नई किंगडम्स इमर्ज हो रही थी उसमें अलग अलग कैटेगरी की किंगडम्स इमर्ज हो रही थी। जो पहली कैटेगरी, पहले टाइप की किंगडम्स जो बनी थी वो कौन सी थी? वो थी Old Mughal Provinces. मतलब पूरा का पूरा मुगल प्रोविंस, मुगल एम्पायर। उस मुगल एम्पायर में क्या होता है कि जो सूबेदार होते हैं, जो गवर्नर्स होते हैं, तो वो अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट कर लेते हैं। क्या बोलते हैं वो? भैया हम तो अलग हो रहे हैं, इंडिपेंडेंट हो रहे हैं, हमें चाहिए आजादी। तो उसी तरह से आजादी मांगने वाले जो अलग-अलग प्रोविंसेस थे, अलग-अलग स्टेट्स जो बने, ठीक है, जो मुगल एम्पायर से बाहर निकल आए, उनमें एक था Hyderabad. Hyderabad कहां पे है Hyderabad? ठीक है, तो अगर आप देखोगे तो ये है Hyderabad का स्टेट। उस समय पे जब Hyderabad का स्टेट अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करता है, तो आप देखोगे साउथ में, दक्कन में जो औरंगजेब ने जितना भी जो भी जीता था, ठीक है, वहां पे अगर आप देखोगे तो वहां पे निजाम बनाया जाता है। किसे, मतलब निजाम नहीं कहेंगे हम, वहां पे गवर्नर की तरह अपॉइंट किया जाता है अशफ जहां को, जिसे, जिसने टाइटल क्या ले लिया, निजाम उल मुल्क। ठीक है, निजाम उल मुल्क, तो उसने ये टाइटल गेन कर लिया। और हाँ, एक चीज और, एक दिक्कत यह आती मिडिवल हिस्ट्री में, इंसान एक होगा, जैसे औरंगजेब है, औरंगजेब को एक और नाम से जाना जाता है जो कंफ्यूज कर देता है। ठीक है, बच्चे बोलते हैं सर ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है, कौन सा रूलर था इतना पावरफुल। तो औरंगजेब का एक और नाम क्या है जो कंफ्यूज करता है, वो आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। ठीक है, अब उसी तरह से जैसे मैं इसका बता रहा था अशरफ जहां का, तो अशरफ जहां का एक और नाम क्या है, अशरफ जहां का जैसे एक और नाम देखोगे तो चिंक्विलिच खान, ठीक है, ये एक और नाम हो गया। तो ये जो मिडिवल हिस्ट्री में अधिकतर नाम बहुत सारे हैं ना, तो कोशिश ये करो कि आप जितने कवर कर सकते हो, अगर कहीं ट्विस्ट होके आता है तो आपको वहां पे बन जाएगा। क्लियर है? कॉम्पिटिटिव्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, बताया मैंने। तो अब निजामुल मुल्क अशरफ जहां की अगर हम बात करते हैं तो he was considered, he was considered as the founder of Hyderabad state 1724 to 1748. अब निजामुल मुल्क जो है, अशरफ जहां जो है, तो अशरफ जहां डायनेस्टी जो है वो फॉर्म करता है। ठीक है, अब इसके टाइम पीरियड में क्या होता है, यहां पे समझना है इस कहानी को पूरी कि मुगल एम्पायर जो है वो धीरे-धीरे डिक्लाइन होते जा रहा है। ठीक है, अब यही टाइम पीरियड अगर आप देखोगे, देखो ऐसे रिलेट करना है, फैक्ट्स फिगर्स कहीं भी पढ़ लोगे आप, विकिपीडिया किस दिन काम आएगा अगर फैक्ट्स फिगर पढ़ना है, गूगल किस दिन काम आएगा। ठीक है, तो फैक्ट फिगर के अलावा अंडर करंट पढ़ने की कोशिश करो, चीजों को रिलेट करने की कोशिश करो कि ये अगर इस टाइम पीरियड में अपनी, अ, अपना स्टेट जो है वो स्टैब्लिश कर पा रहा है, वो इसलिए कर पा रहा है क्योंकि इस टाइम पीरियड में जो मुगल एम्पायर है वो वीक होते जा रहा है। आपको पता है 1707 के बाद में लेटर मुगल्स आए, वो कमजोर हुए। लेकिन इस समय पे जो रूलर्स थे, जैसे आप देखोगे मोहम्मद शाह वन, ये सारे जो रूलर्स थे ना, तो वो दूसरे इश्यूज में बहुत ज्यादा एंगेज थे। और ये जो है, ठीक है, अशरफ जहां जो है, तो ये औरंगजेब के टाइम का आदमी है। ठीक है, तो रिलेटिवली एज में ज्यादा है। अब सिर्फ सफेद बाल नहीं हुए थे, ठीक है, और वो एज के कारण नहीं हुए थे, वो सफेद बाल एक्सपीरियंस से हुए थे।
अब औरंगजेब के बच्चे पोते पाती जब रूल कर रहे हैं तो उस समय पे अशरफ जहां ने क्या सोचा कि अब मुझे इंडिपेंडेंस असर्ट कर लेना चाहिए। उसे दिख भी रहा था क्या कि मुगल एम्पायर वीक होते जा रहा है, और साथ ही साथ में इस समय पे अगर आप देखोगे तो जैसे नादिर शाह वगैरह अटैक कर रहे थे, ठीक है, ध्यान आया कुछ, तो नादिर शाह वगैरह भी इसी टाइम पीरियड में अटैक कर रहे थे। कौन सा ईयर था बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में, हमने डिस्कस किया सारी चीजें। तो ये सब कुछ चल रहा था और इसी बीच में क्या होता है, इसी बीच में उन्हें लगता है कि हमें इंडिपेंडेंस असर्ट कर लेना चाहिए। तो इंडिपेंडेंस मतलब नादिर शाह तो खैर लेट अटैक, अटैक करने वाला है, ईयर नहीं बताऊंगा मैं, ठीक है। तो आ, क्या होता है, नादिर शाह तो ले, लेट अटैक करता है, लेकिन जो वीक है मतलब एम्पायर जो है वो धीरे धीरे क्या होते जाता है, वीक होते जाता है, ठीक है। अब आगे देखें तो he was entrusted first with the governorship of Awadh and later given the charge of Deccan. पहले उन्हें अवध की जिम्मेदारी दी, अवध फिर उसको ट्रांसफर कर दिया किधर, Hyderabad की तरफ, ठीक है। मनसबदारी रैंक भी ज्यादा थी, मनसबदारी रैंक सात हजार थी। और उसी के साथ साथ क्या होता है कि अब इन्हें जब नीचे नीचे वाली टेरिटरी की पावर दी तो मुगल एम्परर्स जो बाद में आए, लेटर मुगल जो हुए 1724 के बाद से, तो they were engaged in northern part, ठीक है, वो नदर्न पार्ट में ही परेशान थे और सदर्न पार्ट में धीरे धीरे इनको ऑटोनॉमी टाइप से मिलते जा रही थी, ठीक है। तो एज ए मुगल गवर्नर, तो मुगल गवर्नर की तरह रहे 1720 से 1722 के टू, ट्वेंटी टू तक। तो इस टाइम पीरियड में उन्होंने क्या करा कि he gained control over its political and financial administration, political, financial, military जो पावर्स थी उन सारी पावर्स पे इसने धीरे धीरे कब्जा कर लिया। जो Hyderabad की ये सारे डायमेंशंस पे जो फंक्शंस हो रहे थे, पावर्स थी, उन पे कब्जा कर लिया। उन पे कब्जा करने के बाद में क्या होता है, taking subsequent advantages of turmoil, ठीक है। अब ये जो टर्मोइल है तो वो टर्मोइल मैं आपको भी बता रहा हूं कि अंदर क्या हो रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो नोबल्स थे वो नोबल्स के बीच में आपस में क्या है, ईरानियंस जो थे, ठीक है, तुरानीज जो थे, तो ईरानियंस, तुरानीज, ये जो सारे नोबल्स थे ये आपस में लड़ रहे थे। वॉर ऑफ सक्सेशन टाइप से चल रहा था अगर आप इस टाइम पीरियड पे देखेंगे, ठीक है। तो बहादुर शाह वन, जैसे औरंगजेब के बाद में बहादुर शाह उसका बेटा जो बनता है रूलर, तो वो सारे लोग क्या कर रहे हैं, वो सारे वहां पे लड़ाइयां चल रही है, तो उनके बीच की लड़ाइयों का फायदा उठाते हैं। अब क्योंकि ये देखो ये साउथ में है, तो नॉर्थ में जो कंट्रोवर्सी दिल्ली पे चल रही है उसका इंपैक्ट इनके ऊपर कुछ नहीं पड़ना है। उल्टा ये है कि नॉर्थ में जो मुगल एम्पायर्स है उनका ध्यान यहां से उठ जाएगा, ठीक है, उनका ध्यान उठ गया। ये टर्मोइल का फायदा उठाते हुए, इस टर्मोइल का फायदा उठाते हुए क्या करता है Asaf Jah, he gathered power in his hand and became the actual ruler of that region. Actual ruler बन जाता है उस रीजन का। ये ध्यान रहेगा ना, तो ये चीजें ध्यान रखना आपको। देखो दो, दो बातें इंपॉर्टेंट मैं बताता हूं, आप जो भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, एक टाइम और स्पेस के हिसाब से पढ़ा करो चीजें। अभी स्पेस ये वाला है, टाइम लेकिन क्या रहने वाला है, मतलब टाइम तो 19 अगर मतलब आप 1724 की अगर बात कर रहे हैं तो 1724 में इस स्पेस में कुछ हो रहा होगा, इस स्पेस में कुछ हो रहा होगा। तो हम यूजुअली क्या करते हैं, जब पढ़ते हैं कंसेप्ट तो हम स्पेस स्पेस के पर्सपेक्टिव से पढ़ लेते हैं बस, कि हाँ यहां ये हो रहा है, यहां ये हो रहा है, यहां ये हो रहा है, यहां ये हो रहा है। लेकिन जब इसको आप पैरेलल पढ़ोगे, पैरेलल कैसे पढ़ोगे कि 1724 में बाकी क्या हो रहा है देश में, उसके साथ पढ़ोगे ना तो बिलीव में आपको रटना नहीं पड़ेगी चीजें, आप कहानियां जोड़ सकते हो फिर। तो हमेशा पढ़ते समय, History पढ़ते समय खास करके टाइम और स्पेस मैच करके पढ़ा करो। और अब अधिकतर क्या होता है, आप जैसे दिल्ली के बारे में आप पढ़ रहे हो तो आप दिल्ली के बारे में अभी तक आपने क्या पढ़ा, आपने टाइम के हिसाब से, सिर्फ टाइम के हिसाब से पढ़ा, तो स्पेस एक ही है, लेकिन टाइम कैसे पढ़ लिया आपने कि अर्ली मिडिवल पीरियड जो है तो 1750 से देखते आ रहे हैं, तो अर्ली मिडिवल रूलर्स जो रहे, ठीक है, फिर राजपूत रहे, राजपूत के बाद में जैसे आप और देखोगे तो दिल्ली सुल्तान, दिल्ली सुल्तान के बाद में मुगल एम्परर्स, अब फिर ब्रिटिश आ जाएंगे, तो वो बहुत आसान लगता है, ठीक है। तो वो सिर्फ टाइम ही टाइम पढ़ रहे हो आप, लेकिन उसी टाइम को अगर स्पेस के साथ पढ़ोगे तो जब यहां पे कौन रूल कर रहा है, यहां पे जैसे दिल्ली सुल्तान रूल कर रहे हैं, तो इधर आप क्या देखेंगे, इधर पालास हुआ करे होंगे, ठीक है। तो वो टाइम और स्पेस की कहानी जरूर साथ में रिलेट करना है। अभी सेवंथ क्लास में हो, ठीक है, और ये जो बात मैंने बताई तो सेवंथ क्लास वाले बच्चे भी इंप्लीमेंट करेंगे तो आप तो एकदम कोहिनूर बन जाओगे, ठीक है। लेकिन जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं खास करके उनके लिए बोल रहा हूं कि आप अभी तक नहीं सीखा तो आप सीखो इस चीज को, टाइम और स्पेस के साथ पढ़ना सीखो, ठीक है। और जो सेवंथ क्लास में वो भी यहीं से तैयारी ऐसे ही स्टार्ट करेंगे, क्लियर है। So this is the whole concept. ये कंसेप्ट पूरा समझ में आया कि किस तरह से Hyderabad, जो Hyderabad में, अ, निजामुल मुल्क अशफ जहां ने अपनी टेरि-, अपनी जो जड़ें हैं वो जमा ली हैं, ठीक है। तो वो पूरी कहानी बताई मैंने आपको। अब और आगे देखते हैं आगे क्या होता है। तो असफ जहां और उनके रूल की अगर बात करें तो he brought skilled soldiers and administrators from where, from north, ठीक है। तो नॉर्थ से स्किल्ड सोल्जर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स को लेके आया वो, कहां पे, साउथ में लेके आया। He appointed mansabdars and granted them jagirs, ठीक है। ये एक एक्सेप्शन रहेगा, ठीक है, इसे ध्यान रखना। जब आगे मैं बंगाल वगैरह के बाद में जब आप चीजों को समराइज करेंगे तब मैं यहां पे कुछ बात बताऊंगा आपको, ठीक है। तो उन्होंने क्या करा, मनसबदार्स को लेके आए, उन्हें जागीर्स दे दी, मनसबदारी सिस्टम टाइप से एक सेमी मनसबदारी या फिर कह सकते हैं मॉडिफाइड मनसबदारी सिस्टम अडॉप्ट कर लिया अपने Hyderabad के प्रोविंस में, ठीक है, Hyderabad के स्टेट में। अब इसके थ्रू क्या करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने, धीरे धामे अपना खुद का एक स्टेट बना लिया और उसे चलाना चालू कर दिया है। तो although he was still a servant of Mughal emperor, he ruled quite independently without seeking any direction from Delhi or facing any interference. देखो तो क्या हो रहा है कि एक तो पहली बात क्या हो गया, एक्सपीरियंस्ड और ट्रस्टेड नोबल हो गया। उसके बाद में क्या है कि कभी भी फॉर्मली टाइज नहीं तोड़ी। फॉर्मली टाइज नहीं तोड़ी मतलब क्या है कि फॉर्मली इन्होंने ये नहीं बोला कि मैं मुगल एम्पायर से अलग हो रहा हूं। अगर मुगल एम्पायर को कभी मदद पड़ती थी सोल्जर्स की, ठीक है, तो ये मदद करने के लिए भी पहुंचे थे। जैसे बैटल ऑफ भोपाल एक हुआ था, ठीक है, History में अगर आप रिलेट करोगे इस चीज को तो आपको समझ में आएगा कि ये जो निजाम वगैरह हुआ करते थे, ठीक है, तो निजाम ऑफ Hyderabad भी कहा जाता था, निजाम वन, निजाम वन के नाम से भी जाना जाता है असफ जहां को, ये ध्यान रखना, ठीक है, ऐसे बताते चलूंगा बीच बीच में। तो क्या होता है कि इन्होंने अपनी फोर्सेस पहुंचाई थी। तो although he was still a servant of Mughal emperor, ऐसा नहीं है कि अलग हो गए मुगल एम्पायर से, लेकिन क्या है कि बहुत इंडिपेंडेंटली उन्होंने रूल किया। मुगल एम्पायर, एम्परर जो थे तो वो भी इंटरफेयर नहीं करते थे, क्योंकि मुगल एम्परर को भी पता है कि अगर हम इंटरफेयर करेंगे तो वो लड़के आजादी ले लेगा, अभी हमारी रिस्पेक्ट कर रहा है जब तक करने दो। जैसे क्या होता है कि किसी इंसान से कुछ नहीं बन रहा है तो आपसे सिर्फ बोल ही सकता है, ऐसा नहीं है कि आप मना बोल दोगे तो आपसे कुछ बोलेगा, क्योंकि उसे पता है कि आप मना बोल दोगे तो फिर तो कुछ रह ही नहीं जाएगी। तो इस तरह से मुगल एम्परर जो है तो वो भी समझ रहे थे कि भैया जैसी चल रही है गाड़ी चलने दो, ठीक है, हम अगर इंटरफेयर करेंगे हो सकता है उसने लड़ाई करके अलग ही कर लिया अपना स्टेट, तो फिर कभी मदद भी नहीं करेगा, ठीक है। तो ये पूरी कहानी रहती थी। तो चल रहा था काम, ठीक है, फॉर्मली टाइज तोड़ी नहीं गई थी, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो उसने अपना अलग एक स्टेट डेवलप कर लिया था। निजाम का जो जैसे निजामी थी पूरी की पूरी Hyderabad पे वो स्टैब्लिश हो गई थी, ठीक। अब यहां पे समझो, Hyderabad जो है ना, तो Hyderabad ने वैसे तो अपना कह सकते हैं कि अपनी एक आइडेंटिटी, इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी डेवलप कर ली, लेकिन, लेकिन समझो was constantly engaged in struggle. Hyderabad constantly struggles में लगा हुआ था। कैसे लगा हुआ था स्ट्रगल्स में, इस चीज को भी समझना थोड़ा था कि Hyderabad स्ट्रगल में ऐसे लगा हुआ था कि मराठास और तेलुगु वॉरियर चीफ जो थे, जिसे जिन्हें नायक्स कहा जाता है, ठीक है, तो ये लोग पसीने छुड़वा दे रहे थे निजाम के। कैसे पसीने छुड़वा दे रहे थे वो बताता हूं मैं आप। जैसे आप देखोगे ये Hyderabad प्रोविंस हो गया, नीचे की तरफ, और मतलब ये सॉरी यहां पे, यहां पे आप देखोगे तो जो तेलुगु स्पीकिंग रीजन है, जो आज का तमिलनाडु वगैरह, जो यहाँ के जो लोकल, मतलब जो इंडिजीनियस कह सकते हैं रूलर्स थे, इंडिजीनियस वॉरियर्स थे, तो ये इंडिपेंडेंटली ये तेलुगु वॉरियर्स क्या करते रहते थे, निजाम की आर्मी को चैलेंज करते रहते थे, ठीक है, निजाम की आर्मी को चैलेंज करते रहते थे। उसी के साथ साथ मराठास एक बड़ा नाम, ठीक है। अब ठीक वेस्टर्न साइड पर अगर आप देखोगे तो मराठास थे। अब मराठास भी कंटिन्यूसली इनके साथ वॉर में रहते हैं। अब वही वाली चीज देखो, टाइम और स्पेस से कैसे पढ़ा जाता है वो मैं बताता हूं आपको। अब अगर मराठास की बात करते हो तो इस टाइम पीरियड में, मतलब जैसे अगर 20 से 40, 1724 में पावर में आई थी डायनेस्टी, तो 1720 से 1748 तक पावर में रही है, ठीक है, मतलब ये निजाम रहा है डायनेस्टी, तो और भी अशरफ जाही डायनेस्टी और भी आगे पावर में रहेगी। अशरफ जहां जो थे तो इस टाइम पे थे, ठीक है। अब वही पैरेलल टाइम पे अगर आप मराठास में समझेंगे तो कौन था पता है, मराठास में इस टाइम पीरियड में बाजीराव थे, बाजीराव वन मूवी देखी ना, बाजीराव मस्तानी, तो बाजीराव इस समय पे कहां थे, महाराष्ट्र में थे। अब होता क्या है, कहानी समझना पूरी। आपने वाला सीन देखा है मूवी में, जब बाजीराव वन जो है तो वो, वो शेर बैठा रहता है, ठीक है, वो एक्टर का नाम नहीं पता मुझे, तो वो उनसे मिलने जाता है, निजाम से मिलने जाता है, ठीक है। वो वहां पे बाजीराव वन क्या बताते हैं, बोलते हैं कि क्या तुम हमें पागल बना रहे हो, हमारी सेना तुम्हारे ज्यादा पीछे खड़ी है, हम ज्यादा मजबूत है, ठीक है। और लास्ट में गले मिल लेते हैं पानी में, एक नंबर एक्टिंग करी रणबीर कपूर ने जहां पे। तो वो वाला सीन जो है तो वो ये बताता है बैटल ऑफ पालखंड जो है, ठीक है, कि किस तरह से मराठा जो थे वो एक थ्रेट बन गए थे किसके लिए, अशरफ जाही डायनेस्टी, जो निजाम उल मुल्क अशरफ जहां है इसके लिए, ठीक है। तो ये वही बताया गया कि Hyderabad प्रोविंस तो स्टैब्लिश कर ली थी, but he was constantly engaged in struggles, struggles में लगातार जुड़े हुए थे वो, किसके साथ में, मराठास के साथ में और लोकल तेलुगु वॉरियर चीफ जो उनके साथ में। History बहुत मजेदार चीज है, ठीक है, मेरी बात मान के चलो आप, अगर आप उसको जी के देखोगे ना एक बार, जी के देखना समझते हैं, जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो ना उसे सिर्फ किताबों तक मत पढ़ना, उसे फील करना कि आपके आजू बाजू कहां क्या हो रहा है, वो कैसे रिलेट कर सकते हो आप उन चीजों को, तब मजा आएगा History पढ़ने में। फाइन, ये हो गई सारी चीजें। अब देखो एक और चीज थी, अगर देखा जाए तो अशरफ जहां के टाइम पीरियड में क्या कि his ambitions of, the ambitions of Nizam ul Mulk Asaf Jah to control the rich textile producing areas of Coromandel coast. ये है कोरोमंडल कोस्ट, जरा ज्योग्राफी जोड़ो, ठीक है, ये कोरोमंडल कोस्ट है बच्चों, समझो। अब ये कोरोमंडल कोस्ट पे क्या होता था, बहुत अच्छी टेक्सटाइल प्रोड्यूस होती थी, ठीक है, ये लिखा है ना, control the textile producing areas of Coromandel coast. अब अगर आज के कंटेक्स्ट में आप देखोगे तो आज क्या है, आज कोरोमंडल कोस्ट पे कौन है, आज आप देखोगे चेन्नई, ठीक है, चेन्नई मतलब कोरोमंडल कोस्ट होता है, यहाँ प्रोडक्शन टेक्सटाइल जो होती है, तो यहाँ स्पेसिफिकली क्या है, यहाँ की साड़ियां वगैरह जानी जाती है, तो वो पहले से History है वहां की एक लंबी, ठीक है। तो यहाँ जो रिच टेक्सटाइल प्रोड्यूस होता था, तो निजाम चाहता था कि वो इस एरिया में क-, क्या कर ले, कंट्रोल ले ले अपना, यहां से जितना भी ट्रेड होता है वो ट्रेड खुद संभाल ले। लेकिन निजाम को यहां पे क्या करना पड़ता था, नए चैलेंजेस थे। तो, अ, textile producing areas of Coromandel coast उस पर कब्जा करना चाहता था in the east, uh, and his ambitions were checked by the British, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हो रहा था, उस टाइम पीरियड तक ब्रिटिश एज ए ट्रेडर आ चुके थे, ट्रेडर की तरह आ गए थे, तो अभी पॉलिटिकल पावर नहीं है, लेकिन ट्रेडर की तरह आए थे, तो वो ज्यादा पैसे देके क्या करते थे, यहाँ के जो टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स थे उनसे प्रोडक्ट वगैरह खरीद लेते थे, ये सारी चीजें हो रही थी। तो यहाँ पे वही बताया गया है, the east were checked by British who were becoming increasingly powerful in that region. तो धीरे धीरे आप देखोगे कि Hyderabad डायनेस्टी, अ, हैदर-, मतलब Hyderabad में जो असफ जाही डायनेस्टी है, ठीक है, निजाम जो है, तो उनकी पावर वीक होते जाएगी। और आप क्लास एट्थ History में भी पढ़ोगे कि ब्रिटिश जो है बंगाल से फैलते फैलते ये Hyderabad को भी कब्जे में ले लेंगे अपने, ठीक है। मजेदार चीजें हैं, ये कंसेप्ट सारे ध्यान रखना, ठीक है, जो मैं पढ़ाते चल रहा हूं आपको, क्योंकि ये Chapter आपको क्लास एट्थ में आपकी बहुत मदद देने वाला है, ठीक है। यहां से कहानी है क्योंकि लिंक कर पाओगे आप, फाइन। ये सारी कहानी हो गई है, इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है Magnet Brains पर। इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है। इन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को Magnet Brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में। एक प्रोविंस हमने पढ़ ली है और इसी तरह से दो और प्रोविंस पढ़ने वाले हैं हम। तो, अ, नेक्स्ट वीडियो में हम अवध के बारे में पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.